कहानी की शुरुआत में जॉन भाग रहा होता है क्योंकि जॉन को एक घंटे के अंदर एस काम निकाटोट करने को कह दिया होता है। एक कार के ज़रिए अपने डॉग को कॉन्टिनेंटल होटल के हवाले कर देता है। फिर जॉन लाइब्रेरी जाकर एक बुक में से एक मार्कर, नेकलेस और एक फ़ोटो लेता है। वहीं पर एक आसासन जॉन पर हमला कर देता है और जॉन एक बुक से उसे मारकर चला जाता है। उसके बाद जॉन और कुछ आसासनों का एक ज़बरदस्त फाइट होता है। वहाँ पर सभी को वो मार देता है। और यहाँ पर जॉन एक थिएटर में जाकर रस्का रोमा को एक नेकलेस दिखाकर हेल्प माँगता है क्योंकि जॉन भी यहाँ से ही एक आसासन बना था। दूसरी ओर हाई टेबल से भेजी हुई एजुकेटर विस्टन और अब्राहिम को सात दिन का समय देती है सभी कामों को छोड़ने के लिए, क्योंकि गन और सात बुलेट दिया था। और वहीं दूसरी ओर विस्टन के सामने ही जॉन ने उसे मार दिया था, फिर भी विस्टन ने जॉन को नहीं मारा। दूसरी तरफ़ जॉन लोकल कॉन्टिनेंटल जाता है, वहाँ पर सोफिया से मिलता है और उसे मारकर दिखाकर हेल्प माँगता है, क्योंकि जॉन ने पहले भी सोफिया का हेल्प किया था। तभी एजुकेटर ज़ीरो और उसके गैंग को जॉन और उसे हेल्प करने वाले लोगों को सज़ा देने के लिए उन लोगों को बोलती है। उसके बाद रस्का रोमा के सभी बॉडीगार्ड को मारकर उसे टॉर्चर करके उसके हाथों में तलवार घुसा देती है। वहीं दूसरी ओर सोफिया ब्रेडा के पास जाती है और जॉन को बताता है कि तुम्हें बीच रेगिस्तान में तब तक चलना है जब तक तुम बेहोश ना हो जाओ। तभी ब्रेडा उसके डॉग पर गोली चला देता है, जिससे सोफिया उस पर गोली चला देती है और यहाँ पर भी एक फाइट होता है। फिर जॉन रेगिस्तान में चलते चलते बेहोश हो जाता है। दूसरी ओर ज़ीरो के लोग अब्राहिम के सभी लोगों को मारकर उसके बॉडी पर सात कट कर देते हैं। यहाँ पर जॉन को होश आता है, तब वो अल्डर उसे अपनी लाइफ बचाने के लिए विस्टन को मारने के लिए बोलता तभी विस्टन जॉन को हाई टेबल की तरफ़ भड़का कर अल्डर का कानून तोड़ देता है। तब वहाँ पर कॉन्टिनेंटल होटल को डिसकंसीनर कर देते हैं। यहाँ पर जॉन और ज़ीरो और उसके कुछ लोगों के साथ एक ज़बरदस्त लड़ाई होता है, वो सभी को मार देता है। फिर विस्टन जॉन पर गोली चला देता है और उसे अपनी सीट वापस मिल जाती है, बिल्डिंग पे से नीचे गिर जाता है। पोस्ट क्रेडिट सीन में जॉन और अब्राहिम को ज़िंदा दिखाई देते हैं।